इस रेसिपी के साथ अगर आप अंडा कड़ी बनाएंगे तो आप बाकी रेसिपी सब भूल जाएंगे। तो आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो चलिए बनाते हैं हम अंडा कड़ी। यहाँ पर अंडा कड़ी बनाने के लिए मैंने सबसे पहले मसाला लिया है, जैसे लहसुन, प्याज, मिर्ची, एक चॉप टमाटर, धनिया, बड़ी इलायची, गोलकी और जीरा। इन सभी को मैं एक जार में ले लूँगी और एक फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें। इस अंडा कड़ी को ऑथेंटिक टेस्ट देने के लिए मैं इसे लकड़ी पे बनाऊंगी। आप चाहें तो इसे गैस पे भी बना सकते हैं। लकड़ी पे खाना बनाने पर एक अलग ही टेस्ट आता है। यहाँ पर मैं हरी मिर्ची का यूज़ की हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर सभी मसालों को एक जार में लेकर मैं एक अच्छा फाइन पेस्ट बना ली हूँ। यहाँ मैंने चार प्याज लिया है और उसे रफली चॉप कर दिया है। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी रफली चॉप कर सकते हैं, बस इसका महीन पेस्ट नहीं बनाना है हमें। इस तरह से मैंने इसे रफली चॉप कर दिया है। जब लकड़ी अच्छे से जल गया तब मैं कढ़ाई रख दे रही हूँ। यहाँ पर मैंने अंडा को पहले ही बॉईल कर लिया है और अच्छे से छील लिया है, इसलिए मैं अब उसे फ्राई करूँगी। कढ़ाई जब अच्छे से गर्म हो गया तब मैंने उसमें तेल डाला है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने से अंडे में अच्छा कलर आता है। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैं एक एक करके अंडा डालूँगी और उसे गोल्डन कलर आने तक फ्राई करूँगी। अंडे को चारों तरफ से गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। इस रेसिपी के साथ अगर आप अंडा कड़ी बनाएंगे तो आप सभी रेसिपीज ट्रस्ट में भूल जाएंगे। यहाँ पर सभी अंडा अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है, तब मैं उसे एक एक करके निकाल लूँगी। अंडा जिसमें फ्राई किया था उसी तेल में मैं डालूँगी मिर्ची, दालचीनी, तेज़पत्ता और जीरा और उसे अच्छे से सौटे कर लूँगी। सौटे करने के बाद मैं डालूँगी चार रफली चॉप्ड किया हुआ अनियन। यहाँ प्याज को मैं गोल्डन ब्राउन होने तक ढक कर भूंजूंगी। पाँच मिनट बाद हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है, तब मैं उसमें पिसा हुआ मसाला डालूंगी और उसको अच्छे से चला लूँगी। मसाला को पाँच मिनट तक अच्छे से भूनना है। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी हल्दी पाउडर और नमक और इसे अच्छे से मिला लूँगी। पाँच मिनट बाद मैं इस मसाले में थोड़ा सा पानी डालूंगी ताकि ये चिपके ना और उसको अच्छे से चला लूँगी। ये मसाले को आप जितने अच्छे से भूंजेंगे ये उतना अच्छा ही फ्लेवर देगा और मैं इसको अच्छे से ढक ढक कर भूंजूंगी। यहाँ पर मसाला आधा भुंजा गया है, तब मैं इसमें डालूंगी एक क्यूब बटर का और उसको अच्छे से चला लूँगी। चलाने के बाद मैं इसको अच्छे से ढक लूँगी भुन जाने के लिए मसाला को।
पाँच मिनट बाद हमारा मसाला अच्छे से भुंजा गया था, तब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच घर का फ्रेश क्रीम कह सकते हैं या फिर मलाई, उसे डालूँगी। ये ऑप्शनल है, आप चाहिए तो डालिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, पर इसको डालने पर बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इसको डालने के बाद मैं अच्छे से चला लूँगी। मलाई डालने के बाद इसे तब तक भूंजना है जब तक से मलाई अपना तेल ना छोड़ दे। यहाँ पर मसाला में मलाई नहीं दिख रहा है, तब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छे से भूंजूंगी। अंडा करी के इस मसाले को आप जितना अच्छा पानी डाल डाल के भूंजेंगे वो उतना ही अच्छा फ्लेवर देगा। यहाँ पर हमारा मसाला अच्छे से भुंजा रहा है, तब तक अंडा में कट लगा देते हैं। मैं यहाँ पर इसी तरह से सभी अंडों में कट लगाई हूँ ताकि जब इसको ग्रेवी में डालें तो बहुत ही अच्छे से मसाला अंडा एब्जॉर्ब कर सके। यहाँ पर मसाला हमारा भुंजा गया है, तब मैं इसमें पानी डालूँगी। यहाँ पर मैं पानी तीन बाउल डाल रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। पानी डालकर मैं इसको अच्छे से चला लूँगी और ढक दूँगी एक उबाल आने तक। दस मिनट बाद ग्रेवी में बहुत अच्छे से उबाल आ गया है, तब मैं इसमें डालूँगी एक एक करके फ्राइड एग। एग को ग्रेवी में बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, इसे बस दो मिनट तक पकाना है। यहाँ पर मैंने ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए बेसन का यूज़ नहीं किया है और ना ही कुछ और डाला है। उसके बाद भी ये ग्रेवी अच्छी थिक और गाढ़ी बनी है। सभी अंडे को डालने के बाद मैं इसमें दो क्यूब के बराबर बटर डालूँगी और उसको दो मिनट पकने के लिए छोड़ दूँगी। दो मिनट बाद मैं अंडा कड़ी को अच्छे से चला लूँगी और एक बार चेक करूँगी कहीं ग्रेवी पतला तो नहीं है। यहाँ पर ग्रेवी बहुत अच्छे से बनकर तैयार है और बहुत ही अच्छे से गाढ़ा भी बना है। तो अब ये तैयार है अंडा कड़ी सर्व करने के लिए। इस रेसिपी के साथ आप अंडा कड़ी ज़रूर बनाइएगा और मेरे वीडियो को देखने के लिए आप सबका थैंक यू. इसी तरह और अच्छे अच्छे रेसिपी के लिए आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। बाय।